हिट मैन रोहित शर्मा नहीं खुद खोला लंबे लंबे छक्के लगाने का राज बांगलादेश के खिलाफ दूसरा टी बीस राज कोट में खेला गया जहां रोहित ने 85 रनों की अहम पारी खेल का टीम इंडिया को जीत दिलाई रोहित शर्मा ने अपनी इस पारी में 43 गेंदों का सामना किया और 64 और 6 चक्के लगाए मुकाबले के बाद रोहित शर्मा ने चक्के लगाने का राज भी खोला है चहल टीवी को दिये गए इंटर्व्यू में रोहित शर्मा ने कहा पहला टीबीस मैच हारने की वज़े से हम थोड़े दबाव में थे हमें दूसरा में जीतना अनिवारिय था हमने सब कुछ ठीक किया है मैंने लगातार तीन चक्के लगाए और चाओ था चक्का लगाना चाहता था पर ऐसा नहीं हुआ रोहित शर्मा नहीं खुद कहा कि बड़े चक्के लगाने के लिए आपको सिर्फ शाक्ती शाली होना जरूरी नहीं यह पावर और टाइमिंग के मिश्रंट से रोहित आ है बता दें कि पहले टीबिस मुकाबले में रोहित शर्मा के बले से आट रन भी निकले थे पर उन्होंने दूसरे टीबिस में तुफानी जलवा दिखाते हुए रही सही कसर पूरी करने का काम किया रोहित शर्मा की गिंती टीबिस के दानसूं खिलाडियों में होती है वह जब तक मैदान पर रहते हैं तो तब तक खूप छक्के और चौके की बारिश देखने को मिलती है बता दें की रोहित शर्मा दुनिया के एक मात्र ऐसे बल्लेबाद है जिनके नाम टीबिस अंतराश्ट्रिय क्रिकेट में चार शतक रहे हैं यही नहीं रोहित जबरदस्त पॉम टीम के बाकी खिलाडियों को हमेशा बढ़ा करने के लिए प्रेरित करती है वैसे बांगलादेश के खिलाफ सीरिज बराबरी के बाद टीम इंडिया सीरिज जीतना भी चाहेगी